भारती धंता पार्टी के नगर परिशत चेर्मेन पद के उमीदवार जिले सिंग सैनी ने आज वार्ड नमबर आठ का डोटू डोट जाकर तोरा किया वहाँ पर बुजूर्गों ने उन्हें आशिर्वाद दिया साथ ही महिलाओं ने उन्हें दुलार किया साथ ही युवाओं का साथ था सभी व्यक्तियों ने उन्हें जीत का आशवाशन दिया साथ ही जिले सिंग सैनी के समक्ष कई ऐसी समश्याएं भी रखी जो उन्हें कहा वार्ड नमबर आठ में ये समश्या बनी हुई है सबसे पहले उन्हें ने बताया कि बरसाती पानी का जल भराव हो जाने की वज़े से यहां पर निकल नादू भर हो जाता है साथ ही उन्हें ने बताया पीने के पानी की सबश्या है और महिलाओं के लिए अगर वार्ड में CCTV कैमरे हो जाएं तो क्या कहने जिले सिंग सैनी ने भी किसी को निरास नहीं किया और साथ ही उन्हें कहा सुबे के मोख्य मंत्री और प्रदेश के अध्यक्ष ओम्प्रकास धन्खड की जो नीतिया है उसे जमीनी हाकिकत देंगे और विकास कारियों का जो खाका उन लोगों ने तयार किया है जिले सिंग सैनी उन्हें जमीन पर अमली जानमा पहनाएंगे और जज़जर का चवमू की विकास होगा जहां भी कम्या रह गई है उन्हें पूरी तरह से दुरुस्त किया जाएगा और वार्ड नमबर आठ में हमें बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिला है और लोग हमारे बहुत ही साथ है सबसे ज़्यादा रिस्पॉंस हमें ही मिल रहा है चोटी मोटी समझ्चाएं हैं मूल भूत समझ्चाएं हम जल से जल्द उनको जैसे ही एलेक्शन के बाद हमारी सबसे पहले निम्टारा करने का परियास करेंगे बाकी हमारे परदेश के मुख्यमंतरी स्री मनौरलाल जी और परदेश अध्यक्ष स्रीयोंपरकास धनकर जी विकास की राजनीती करते हैं वो किसी पर कटाश या ऐसी कोई बात नहीं है यहां केवल और केवल विकास की अदान और जो 90 जो हमारे पार्षद है सभी विजाई होंगे और उसके बाद स shroud की जो भी चोटी मोटी समय रहे है अधे वाड़ मेंताने का परियास करें इसा है नहीं मारे सभी 19 के 19 पार्षद जीतेंगे और अच्छे बहुमत से जीतेंगे अच्छे पाणी की समस्षा है ना गड़ी की समस्षा है वह आप इनसे मैंने रिक्वेस्ट के अभी मिलके बाद में सारे संक्राइब अफिलालत अच्छा मिल रहा है अच्छा है